अभी एक साथी ने सवाल पूछा, मैंने एक वीडियो बनाया था कि या तो ना तो आपने जीवन में पैसा कमाया, ना लोग कमाए, तो आपने कमाया क्या? तो उस व्यक्ति ने सवाल पूछा कि सर क्या पैसा कमाना ही सब कुछ होता है? क्या हम काबिल हैं? काबिलियत का पैमाना सिर्फ एक ही होगा कि हमने पैसा कमाया है? अगर हमने पैसा नहीं कमाया तो क्या हम काबिल ही नहीं माने जाएँगे? नहीं, मैंने सिर्फ पैसा नहीं कहा था पहली बात तो, लेकिन मैं फिर भी क्लियर कर देता हूं, पैसा क्यों नहीं कमाया और पैसा क्या इतनी बुरी चीज है? मैंने कभी किसी अमीर व्यक्ति को ये नहीं देखा बोलते हुए कि मैं पैसा नहीं कमाना चाहता या मैं पैसा नहीं कमाऊंगा, बल्कि हर काबिल, हर अमीर व्यक्ति ये चाहता है कि अपनी काबिलियत के आधार पर ईमानदारी से पैसा कमाए। और अगर आपकी काबिलियत, आपके हुनर के लिए कोई आपको पैसे देने को तैयार नहीं है, भले आप नहीं लें वो अलग बात है, लेकिन कोई देने को तैयार नहीं है तो आप ये नहीं कह सकते मैं ले नहीं रहा। लोग देना नहीं चाह रहे। हाँ, आप कहिए कि मेरे पास तो बहुत पैसे का ऑफर था और मैंने वो पैसे को स्वीकार नहीं किया, मैंने ईमानदारी से काम किया, तो ईमानदारी से पैसा कमा लेते भाई, ईमानदारी से भी नहीं कमाया तो काबिलियत का क्या पैमाना होना चाहिए? काबिलियत का पैमाना सिर्फ ये होना चाहिए कि आप अपने मुंह से बोलते रहे मैं काबिल हूं और लोग आपको काबिल, आपकी काबिलियत देखें नहीं या स्वीकार ना करें आपको काबिल। कहीं तो काबिलियत दिखाइए ना। हो सकता है आपने पैसा नहीं कमाया, चलिए मान लेते हैं आपको पेंटिंग का शौक था तो आप एम एफ हुसैन से बड़े पेंटर बन जाते तो पैसे पैसा आ जाता, लोग आपकी पेंटिंग के लिए लाखों करोड़ रुपए देने को तैयार हो जाते। आप कहते हैं मैं सिंगर था, मैं सिंगिंग में कमाता रहा, तो कोई बात नहीं, आप अच्छे सिंगर बन जाते, ए आर रहमान जैसे बन जाते बढ़िया, और लता मंगेशकर जैसे बन जाते, और फिर आपको लोग पैसे की कमी नहीं पड़ती। आप कहते हैं मैं एथलीट था तो आप देश का नाम रोशन करते, गोल्ड मेडल लेकर के आते और फिर उसमें आपको पैसे की कमी नहीं पड़ती। आप कहते हैं मैं क्रिकेटर था तो क्रिकेट में बनते ना सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, क्या दिक्कत थी, किसने मना किया था? प्रॉब्लम क्या, काबिलियत नहीं है। काबिलियत नहीं है ये बोलना बड़ा बुरा लग रहा है। तो क्या कह रहे हैं, मैं पैसा नहीं कमाना था, मेरा ना इंटरेस्ट नहीं है पैसा कमाने में। अच्छा चलो मान लेते हैं पैसा नहीं कमाया, पैसा कमाने काबिलियत का पैमाना नहीं है, आपकी बात स्वीकार कर ली, लोग कमाए आपने, लोग भी नहीं कमाए। अब किसने रोका था भाई? अगर आप कहते हैं मैंने पैसा कमाना है, पैसे के प्रति मेरा रुझान नहीं था, मेरा इंटरेस्ट नहीं था, मेरा फोकस नहीं था, मैंने तो अपनी काबिलियत कहीं और लगाई, तो आपने क्या अपने हुनर के आधार पर लोगों को इकट्ठा किया? क्या लोगों को इंप्रेस कर पाए, लोगों को कनेक्ट कर पाए? मैं जाता हूं, बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर मेरे पास टीम है, जब जाकर के मिलता हूं, विधानसभा लोकसभा का चुनाव लड़ना है, टीम में मिल रहे हैं बीस लोग। अब बीस लोगों को कैसे तय कर लिया जाए कि आपकी काबिलियत थी, केवल बीस लोग इकट्ठा करने थे क्या आपने? और अगर बीस लोगों के आधार पर ही काबिलियत तय होती है तो फिर तो ये तो पार्षद के पास भी इससे ज्यादा लोग होते हैं साहब। फिर क्यों क्यों इतना बड़ा सपना देखना कि मैं सांसद बनूंगा, विधायक बनूंगा? और मेरी बात कड़वी लगेगी, बुरी लगेगी भाई, क्योंकि मैं कोई मीठा मीठा बोलकर आपका नुकसान करने वाला व्यक्ति नहीं हूं, मैं तो सच बोलूंगा। और गुरु का काम क्या, गुरु का स्वभाव क्या होना चाहिए? एक अच्छे गाइड, अच्छे मेंटर, अच्छे टीचर, अच्छे गुरु की सबसे बड़ा पहले पहचान ये होगी, वो बाय डिफॉल्ट कड़वा ही होगा भाई। क्यों? क्योंकि वो सच बोलेगा, वो आपके चेहरे पर, आपके मुंह पर आपको सच्चाई बताएगा कि अगर आप काबिल हैं तो अपनी काबिलियत साबित करिए और मुंह से बोलना बंद करिए।
सभी काबिल लोग जो मुझे सुन रहे हैं, मैं उन्हें कहना चाहता हूँ, आज के बाद अपने मुँह से बोलना बंद करिए कि मैं काबिल हूँ। लोग बोलेंगे और लोगों को काबिलियत दिख जाएगी तो काबिलियत उनके अगर काम आ रही होगी, आपका हुनर उनके जीवन को बदलने के काम आ रहा होगा, उनके बिज़नेस में, उनकी नौकरी में, उनके परिवार में, उनके क्षेत्र में, एरिया में, कहीं पर भी आपके हुनर के कारण, आपकी काबिलियत के कारण वो आगे बढ़ रहे होंगे तो वो आपको अपना लीडर के रूप में भी स्वीकार करेंगे और आपको कभी कहना नहीं पड़ेगा कि मेरे पास लोग नहीं है, ये नहीं कहना पड़ेगा कि मैं काबिल हूँ। काबिल लोग कभी अपने मुँह से नहीं बोलते मैं काबिल हूँ, उनके हुनर दिख जाते हैं साहब, हैं? जो चुप रहते हैं अक्सर जमाने में उनके हुनर बोलते हैं, तो जो चुप रहते हैं उनके हुनर बोलते हैं, आपके हुनर बोलेंगे, आपकी काबिलियत बोलेंगे। आपको क्यों बोलना अपने मुँह से मैं काबिल हूँ? और क्यों बार बार ये कहना मेरे अंदर काबिलियत बहुत थी, मेरे अंदर हुनर बहुत था, मेरे अंदर बहुत टैलेंट था, मेरा टैलेंट बर्बाद हो गया। उसके लिए जिम्मेदार कोई और नहीं है, आप हैं जिम्मेदार। आपने उस टैलेंट का इस्तेमाल नहीं किया, सही जगह पर नहीं किया। हो सकता है आपको गाइडेंस ना हो, मैं मान सकता हूँ। बहुत बार ऐसा होता है, व्यक्ति के अंदर काबिलियत होती है, हुनर होता है, लेकिन उसको ये नहीं पता होता मेरे हुनर, मेरी काबिलियत का यूज कहाँ होने वाला है। तो अगर आप ऐसे लोगों को नहीं ढूंढ पाए जिन्हें आपके हुनर की कदर हो, ये भी तो गलती आपकी कहलाएगी, किसी और की गलती तो नहीं कहलाएगी। बहुत सारे लोग हैं जिन्हें आपकी हुनर की जरूरत हो सकती है, तो आपने क्यों नहीं बाइफरकेट किया कि मेरा टैलेंट क्या है? मान लीजिए आप अच्छे सिंगर थे, तो मेरा सिंगिंग का टैलेंट किसे दिखना चाहिए? अब आप जाकर के किसी लाइब्रेरी में सिंगिंग का टैलेंट दिखाएँगे तो वहाँ तो लोग स्वीकार नहीं करेंगे ना। उसके लिए तो आपको ऐसी जगह जाना पड़ेगा जहाँ उसके कदरदान हो, और अपने लिए अपनी जमीन, अपनी फैन फॉलोइंग, अपनी सपोर्ट खुद तैयार करनी होती है। काबिल लोगों ने तैयार की है। सड़कों पर बैठ बैठ कर, स्ट्रीट लाइट के नीचे परफॉर्म कर करके वो लोग अच्छे परफॉर्मर बन गए साहब। आप वहीं रह गए, आप इंतजार करते रहे आदर्श स्थिति आ जाए। हैं, मेरे पास आते हैं कई लोग, साहब मैं चुनाव लड़ूँगा और जीत जाऊँगा, बस एक बार इस पार्टी से टिकट मिल जाए, एक बार ना मेरा इतने लोग मेरे साथ जुड़ जाए, एक बार इतना पैसा आ जाए, फिर देखना मैं ये कर जाऊँगा, मैं वो कर जाऊँगा। मैं कहता हूँ एक बात बताओ, अगर पांच करोड़ रुपए आ जाए और आप विधायक बन जाओगे तो पांच करोड़ तो किसी को भी देंगे तो विधायक बन जाएगा। है, इस पार्टी से टिकट मिल जाए तो आपको क्यों, किसी को मिल जाए वो भी जीत जाएगा। हैं, इतने लोग आपके साथ जुड़ जाए और आप सांसद विधायक बन जाए तो कोई भी बन जाएगा। आप ये कहिए मेरे पास ये इतने लोग होंगे और मैं इकट्ठे करूँगा और मैं दिखाऊँगा मैं कैसे सांसद बनता हूं, मैं दिखाऊँगा मैं कैसे विधायक बनता हूं। मैं अपनी काबिलियत, अपने हुनर के आधार पर वो सारी चीजें इकट्ठा करूँगा जो मुझे राजनीति में या जीवन में सफल होने के लिए चाहिए, व्यापार में सफल होने के लिए चाहिए। मैं सफल होकर रहूँगा अपनी काबिलियत के आधार पर, और मुझे सफल होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। जब जब इस भरोसे, इस विश्वास के साथ अपनी काबिलियत पर भरोसा कर कर, अपने हुनर पर भरोसा करके जब आप निकल जाएँगे, प्रयास करेंगे, मेहनत करेंगे, तो फिर फिर लोग मिल जाएँगे, फिर लोग आपकी कदर करनी शुरू कर देंगे। और हुनर की कदर करने वाले बहुत लोग हैं साहब, बहुत लोग हैं जो मिल जाएँगे, जो टैलेंट को पहचान लेते हैं, जो टैलेंट को नर्चर करना चाहते हैं, जो सपोर्ट करना चाहते हैं। जितने भी लोग सफल हुए उन सबकी कहानियाँ पढ़िए, उन्होंने बताया कि बस मैं अपनी काबिलियत के आधार पर डटा रहा और फिर लोग मिलते चले गए, लोगों ने सपोर्ट करना शुरू कर दिया, फाइनेंशियली सपोर्ट किया, बाकी तरीके से सपोर्ट किया, संसाधनों के रूप में सपोर्ट किया, और उनकी सपोर्ट के कारण आज मैं इतना बड़ा बन गया, आज मैं सफल हो गया। उन्हें, उन्हें भी मालूम था कि जब मैं काबिल हूँ तो मेरी काबिलियत आज नहीं तो कल लोगों को पता चलेगी और लोग उस काबिलियत के आधार पर मुझे स्वीकार करेंगे।
बोला नहीं कभी अपने मुंह से, करके दिखाया। और जितने भी जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, अगर आप में से किसी को लगता है आप काबिल हैं, अगर आपको लगता है आपके अंदर टैलेंट है, अगर आपको लगता है कोई हुनर है आपके अंदर, आज के बाद बोलना बंद करिए, करके दिखाइए। Don't tell about the labour pain, just show the baby. बस दुनिया को फर्क नहीं पड़ता साहब, दुनिया प्रयासों को इनाम नहीं देती, परिणामों को इनाम दिए जाते हैं। Show the result, result show करिए, बोलना बंद करिए, काम चालू करो। कब से? अभी से, राइट नाउ, अभी से उठ जाइए, लग जाइए काम पर, और तब तक रुकना नहीं जब आपके टैलेंट के आधार पर आप या तो पैसा ना कमा लें या लोग ना कमा लें, और अगर दोनों चीजें कमा लें तो, तो कमाल हो जाएगा, फिर फिर कोई रोक नहीं पाएगा। अपने टैलेंट के आधार पर, अपने हुनर के आधार पर, अपने बलबूते अपनी जमीन तैयार करके, अपनी फेस वैल्यू के आधार पर जब आप आगे बढ़ेंगे, मुश्किल तो आएगी, लेकिन एक बार जो जमीन तैयार हो गई, ये जमीन आपके लिए हमेशा के लिए रहेगी, आपके बाद भी रहेगी, आने वाली पीढ़ियों के लिए भी रहेगी, और लोग वाकई कह पाएंगे कि एक व्यक्ति काबिल था, एक व्यक्ति टैलेंटेड था। आपको कभी बोलना नहीं पड़ेगा, लोग आपके बारे में बोलेंगे वाकई एक काबिल, एक टैलेंटेड व्यक्ति था। और जब आप दुनिया से जाएं तो लोगों को लगे, विश्वास हो कि हाँ वाकई एक काबिल व्यक्ति अपनी पूरी काबिलियत, अपने पूरे हुनर को दुनिया को देकर गया। काबिलियत के आधार पर दुनिया बदल कर, अपने क्षेत्र में बदलाव करके, अपने व्यापार, अपनी नौकरी, अपने समाज में बदलाव करके दुनिया से गया। उसने अपने हुनर का भरपूर इस्तेमाल किया, अपने हुनर के आधार पर लोगों के जीवन को बदलने का प्रयास किया।